अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आज हम शाही पनीर बनाने जा रहे हैं। उसकी डिलीशियस ग्रेवी के साथ बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी और बहुत ही जल्दी बनने वाली रेसिपी है। इसको बैचलर्स भी ट्राई कर सकते हैं। चलिए इसको बनाना स्टार्ट कर सकते करते हैं। सबसे पहले मैंने एक पैन में एक कप ऑयल लिया है और थोड़ा सा मैंने यहाँ पे बटर भी ऐड किया है। अब इसमें मैंने तीन मीडियम साइज़ की प्याज ली है और इनको मोटा मोटा रफली चॉप करना है, उसको ऐड कर देंगे। एक दो मिनट तक इनको सॉफ्ट होने तक हमें चलाना है इसमें। इनको हमें ब्राउन नहीं करना है, गोल्डन नहीं फ्राई करना है, बस थोड़ा सा सॉफ्ट होने देना है। बहुत ही जल्दी बनने वाला ये पनीर है और इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया होता है। बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में जो भी आपने होटल में खाया होगा वही फ्लेवर आता है इसमें। और आप इनको घर पे बना के ट्राई कर सकते हैं। प्याज थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए तो मैंने दो मीडियम साइज़ का यहाँ पे टमाटर ऐड किया है। इनको भी रफली चॉप चॉप करेंगे और इसमें ऐड कर देंगे। एक दो मिनट तक इनको चलाएँगे। ये पनीर मसाला आप एक बार बनाएँगे तो आप होटल और रेस्टोरेंट में खाना भूल जाएँगे। आप घर पे ही बना के इसको खाएँगे। एक दो मिनट तक हमें टमाटर और प्याज को भूनना है और इसमें मैंने दो हरी मिर्च भी ऐड की है। बीच से इनको स्लाइड करके ऐसे डाल देंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे, थोड़ा सा नमक डालेंगे। हाफ़ टी स्पून मैंने यहाँ पे नमक ऐड किया है। और ये वन टीस्पून कसूरी मेथी है, हल्का सा इनको क्रश करके हाथ से और इसमें ऐड कर देंगे। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इनको मिक्स करते हुए थोड़ी देर के लिए हम कवर करके तीन से चार मिनट तक कवर करके इनको कुक करेंगे और उसके बाद इनको हम बाहर निकाल के ठंडा होने के बाद इनका पेस्ट बना लेंगे। बहुत ही ज़बरदस्त सी रेसिपी है, इतना लाजवाब होता है ये कि आपके मेहमान को और आपके घर में जितने भी लोग हैं उनको सबको ये बहुत पसंद आने वाला है। आप एक बार इसको ज़रूर ट्राई करिए। कवर करेंगे तीन से चार मिनट के बाद इसको हम बाहर निकालेंगे और ठंडा होने के बाद इनका पेस्ट बना लेंगे हम। अगर आपको पानी की ज़रूरत हो तो थोड़ा सा पानी डाल के भी इनको ग्राइंड कर सकते हैं। देखिए टमाटर भी अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं, बिल्कुल। और मैंने यहाँ पे आठ से दस काजू भी ऐड किए थे जो मैं दिखाना भूल गई। देखिए, काजू भी आठ दस इसमें ऐड करते हैं। और इधर मैंने एक एक टेबल स्पून ऑयल लिया है और एक टेबल स्पून बटर लिया है। कुछ मसाले लिए हैं जिसमें एक दालचीनी का टुकड़ा है, एक चम्मच स्याह ज़ीरा है, दो हरी इलायची और एक छोटा सा जावित्री का टुकड़ा है। इनको डालेंगे और थोड़ा सा क्रैकल होने होने देंगे और उसके बाद एक टेबल स्पून मैंने यहाँ पे लहसुन अदरक का पेस्ट लिया है। कवर करेंगे दो तीन मिनट के लिए इनको फ्राई करेंगे कच्ची स्मेल इनकी जाने तक। और वन टीस्पून मैंने यहाँ पे रेड चिली पाउडर लिया है, हाफ़ टी स्पून मैंने हल्दी पाउडर लिया है और वन टीस्पून मैंने यहाँ पे नमक भी ऐड किया है। नमक आप टेस्ट करके अपने हिसाब से यहाँ पे ऐड करिएगा। और अच्छे से इनको भूनेंगे एक दो मिनट के लिए।
लहसुन, अदरक और हमारे मसाले भुन चुके हैं। अब इसमें मैंने जो टमाटर, प्याज, काजू और हरी मिर्च जो थी मैंने जिनका पेस्ट बनाया था वो यहाँ पे ऐड कर देंगे और बिल्कुल लो हीट पे इनको ऐड करने के बाद लगातार चलाएँगे और एक दो मिनट ऐसे लो हीट पे भुनने के बाद इनको कवर कर देंगे और कवर होने के बाद अच्छे से इनको भुनने देंगे। ये मसाले हमें पाँच सात मिनट तक अच्छे से इनको भूनना है और जब तक हमारा ऑयल बिल्कुल सरफेस पे नहीं आ जाता, जब तक हमें इनको भूनते रहना है। देखिए ये हमारा ऑयल भी सरफेस पे आ रहा है। इनको फिर से हमें ओपन करना है और मीडियम फ्लेम पे इनको थोड़ी देर भूनना है। यहाँ पे मैंने बिल्कुल थोड़ा सा हाफ़ टी स्पून गरम मसाला ऐड किया है। आप यहाँ पे पनीर मसाला, कोई भी पैकेट मसाला जो भी आपके पास अवेलेबल हो, आप इसको डाल सकते हैं। और दो टेबल स्पून मैंने यहाँ पे दूध के ऊपर की मलाई ली है। आप यहाँ पे फ्रेश क्रीम भी ऐड कर सकते हैं। इससे क्या होता है, हमारे शाही पनीर का टेस्ट बहुत ही इन्हेंस हो जाता है, बहुत ज़बरदस्त हो जाता है और ये इसमें अच्छी सी रिचनेस आ जा, आ जाती है हमारी ग्रेवी के अंदर। स्लो हीट पे इनको लगातार चलाएँगे और लिड लगा देंगे। दो तीन मिनट के लिए इनको फिर से हम लिड लगा के कुक करेंगे। देखिए हमारा ऑयल अच्छे से सरफेस पे आ गया और हमारा मसाला बहुत अच्छी तरह से भुन चुका है। इसको ओपन करने के बाद हमें लगातार चलाते हुए थोड़ी देर के लिए और भूनना है। जितनी अच्छी हमारी, हमारे मसाले भुने होंगे, हमारी ग्रेवी का टेस्ट उतना ही ज़बरदस्त होगा। अब यहाँ पे मैंने लगभग 300 ग्राम पनीर है और ऐसे इनको मोटा मोटा कट कर लिए। आप चाहें तो इनको बटर में one tea, one table spoon butter में हल्का सा सौटे भी कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे ऐसे ही ऐड करूँगी क्योंकि फ्राई करने के बाद थोड़े से यहाँ पनीर यहाँ टाइट हो जाते हैं, लेकिन इस तरह से बिल्कुल होटल वाला टेस्ट आता है और बहुत ही सॉफ्ट से हमारे पनीर, शाही पनीर बन के तैयार होता है। देखिए कितना ज़बरदस्त सा कलर आ रहा है। दो तीन मिनट के लिए उनको हल्के हाथ से मिक्स करेंगे। मैंने यहाँ पे आधे कप दूध ऐड किया है, आप चाहें तो यहाँ पे पानी भी ऐड कर सकते हैं। थोड़ा सा चलाएँगे, हल्के हाथों से इनको मिक्स करेंगे। हमारा शाही पनीर बन के रेडी हो रहा है बिल्कुल होटल वाले टेस्ट में। और कवर करेंगे, एक दो मिनट के लिए उनको कुक करेंगे। उसके बाद गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। देखिए कितना अच्छा सा हमारा ज़बरदस्त सा डिलीशियस सा और अपनी ज़बरदस्त ग्रेवी के साथ पनीर बन के तैयार हो गया है। इसको आप रुमाली रोटी के साथ, पराठे के साथ, चपाती के साथ सर्व करिए।
अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफ़िज़।